मध्य प्रदेश में सीटों के बंटवारे को लेकर सपा और कांग्रेस के बीच में चल रहा वॉक युद्ध अब रुक सकता है। दरअसल कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने फोन कॉल के बाद सपा नेताओं के तेवर बदले बदले नजर आ रहे हैं। खास बात यह है कि कल तक कांग्रेस को कोसने वाले नेता अब इस बारे में बात करने से भी बच रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं प्रियांशी और आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज। सूत्रों के अनुसार पहले राहुल गांधी ने अपना संदेश अखिलेश को पहुंचाया, फिर रविवार को कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने खुद ही Akhilesh Yadav से बात की। ऐसा माना जा रहा है कि मध्य प्रदेश में दोनों पार्टियों के बीच गठबंधन भी हो सकता है। ये तो फ्यूचर में देखना बंद। सपा के एक नेता का कहना है कि पार्टी ने भले ही मध्य प्रदेश में सीटें घोषित कर दी हो, लेकिन यदि गठबंधन होता है तो हम अपने प्रत्याशी वापस ले लेंगे। अभी नाम वापस लेने का विकल्प खुला हुआ है। बीते दिनों कमलनाथ का एक बयान वायरल हो रहा था। इस बयान में कमलनाथ यह कहते दिख रहे थे कि कौन अखिलेश वखिलेश। इस बयान को सपा प्रमुख ने गंभीरता से लिया था। इसके बाद उनकी तरफ से तल्ख टिप्पणी भी सामने आई थी। सपा के नेता भी इस बयानबाजी में कूद पड़े थे। ऐसे में अब इस मामले को ठंडा करने की कोशिश हो रही है। सपा के वरिष्ठ नेता रामगोपाल यादव ने कहा कि कमलनाथ तो मेरे दोस्त हैं, उनसे किसी प्रकार की खटास नहीं है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रामगोपाल यादव अखिलेश के करीबी हैं। मध्य प्रदेश में सीटों के बंटवारों को लेकर सोमवार को लखनऊ के प्रदेश के मुख्यालय में बैठक भी हुई। कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व के दखल देने के बाद पार्टी नए सिरे से मध्य प्रदेश में हालतों पर विचार कर रही है। संभव है कि इसे लेकर कुछ बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। मध्य प्रदेश में सपा और कांग्रेस के बीच सीटों को लेकर काफी समय से वार्ता चल रही थी। शुरुआती बातचीत इंडिया गठबंधन में सपा के प्रतिनिधित्व जावेद अली खान ने की। इसके बाद साझेदारी पर बातचीत की कमान सपा की ओर प्रोफेसर रामगोपाल यादव और कांग्रेस की ओर से रणदीप सुरजेवाला ने संभाली। दोनों के बीच कई राउंड बातचीत हुई। सपा नेतृत्व को बताया गया कि नवरात्र में कांग्रेस की ओर से आने वाली पहली सूची में भी सपा प्रत्याशियों के नाम होंगे। सपा का कहना है कि गठबंधन के तहत छह सीटें उसे देने की बात हुई थी। हालांकि सपा ने दो सीटें और भी मांगी थी। बता दें, सपा मुख्यालय पर हुई मध्य प्रदेश के पदाधिकारियों के साथ बैठक में भी कांग्रेस के साथ मिलकर चुनाव लड़ने के संकेत दिए गए। Akhilesh Yadav ने यह समीक्षा भी की कि कौन प्रत्याशी जिताऊ स्थिति में है और कौन कहां से ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। सपा मध्य प्रदेश में कुल 33 प्रत्याशियों की सूची जारी कर चुकी है। गठबंधन के तहत चुनाव लड़ने के बारे में सपा के मुख्य प्रवक्ता राजेंद्र चौधरी से संपर्क किए जाने पर उन्होंने कहा कि सपा की लड़ने वाली सीटें घट बढ़ सकती हैं। ऐसे में इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं। देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज़।